नमस्कार दोस्तों मैं योगाचारी बजरंग एडवांस योगा नियोडो तरफिटी किछा के इंदर नानोल हर्याणा से दोस्तों जिनके गुटनों में विदर्द है और कमर में विदर्द है तो किस परकार अक्साइज करें आज हम आपको बताएंगे आज हमारे साथ हैं इमाचल परदेश से आई है माताजी कोसला देवी इनके सिर्पडिस है और गुटनों में दर्द है तो किस परकार अक्साइज करेंगे इनका एक पैकेज बनाने जा रहे हैं अगर आप भी इसे समझेद बीमारी से गरस्त है और गुटनों में दर्द है तो आप भी हमारे पीछे-पीछे कर सकते हैं शीख सकते हैं दूसरी बात मैं इनको ये कहुँआगा मैंने इनके अक्सेसाइज करवा के देखी है एक जवान में नहीं कर सकता जो ये करते हैं उने 70 साल इनकी उमर है और अच्छे से एक्सेसाइज करते हैं आप भी सीख लीजी इन से ऐसा ने कि योग कोन करेगा आल सी जो जीव होते हैं वो उठते ही नहीं सुबह सुबह कौन योग करें योग करोगे तो बीमारी को दूर बगाओगे माता जी ने आते ही बताया कि मैंने योग की आपका वीडियो देखके और मेरे फरक हुआ तब यहां आई है ना अरनोल में तो इनका वीडियो एक मैंने देखा भी है ना इनका वीडियो बना देंगे और इनका जो अक्सिसाइज करने का तरिक है हुओ मैंने देखा है तो किस परकार जो अक्सिसाइज करते हैं और कौन-कौन सी और बढ़ानी है वो हम अब आप लोगों को बता दोगा इनका भी package बन जाएगा, आपका भी package बन जाएगा माताजी लेट जाइए जिनकी कमर में दर्द है या गुटने में दर्द है दोनों में है तो लेटके करेंगे बैठके नहीं करेंगे और सबसे पहले कौन सी करते हो बताओ पहले ये पंजो को बाहर बितर करना कितनी बार करते हो मिनिमम 20 और मैक्सिमम सो तक कर लेते हैं उनेतर साल की उमर में ध्यांदे कितनी उठ जावान है बाताजी ठीक है दूसरी एक्सराइज करो एक दो तेन ये कितनी बार कर लेते हो ये शाइए शुरुआ तो भी इस बार से करनी होती है करते रहा हो और जितना चाय कर लो यह सबसे अच्छा है, जिनके कमर में दर्द है, गुटनों में दर्द है, अगर यह exercise आप लेटे-लेटे, बेटे-बेटे करोगे तो, उठने से पहले यह तो बता रखी है, बताया था न वीडियो में ने, उठने से पहले यानिकी बिश्तर सोटने से प पिछे, अपना इलाज अपने हाथ में है, करना आपको है, ठीक है, कम कर ले, जो दर्द करे, जो दर्द करें, उसका खिचाओ कम कर दो, अगर पूरा खिच रहे है, दर्द करें, उसका खिचाओ कम कर तो, आराम आराम से कर लो, ठीक है, नैस्ट करो, यह, यह बैस्ट है, ज जिनके उंगलियों में दर्द है ना उनके लिए अच्छा बैस्ट है ये कितनी बार ये कितनी बार भी कर लो दिन में चाहे कितनी बार भी कर लो बैठे बैठे ऐसे जिनकी उंगलियों में दर्द है वो कर लो सबास ठीक है आप भी करें करोगे ना तो फाइदा मिलेगा नेश्ट करो कि यह कलोकवाइज और एंटी कलोकवाइज जिद्यान दे कितनी बार करते हो यह मैक्सिमम एंडरेड हाँ अपनी छमता के नुशार करना एक सो भी सो भाइज और बार कर सकते हैं आप सुरुवाद में आराम से करना ठीक है ओड मत करना एंटी कलोकवाइज बस विदी देख लो एक आदज डाल लो फिर आप कितनी बार भी कर सकते हो शुरुवाद में ज्यादा मत करना बस ठीक है अब यह फॉर्म दबाओ लेटे लेटे भी कर सकते हैं जो बैठे बैठे कर सकते हैं और दबा कि इसको 10 सेकिन रखना कैसे दबालिया एडी नहीं उठाना ठीक है एक दो तेन चार पाथ छे साथ आठ नो दस लूच एक बार फिर दबाओ एक दो तीन चार पाथ छे साथ आठ नो दस इसको कितनी बार करोगे पाथ बार से लेके दस बार तक और दस सेकिन का होल रखना है ठीक है और फिर लेटे लेटे ही रोल वाली करना है नहीं लेटे रो अब पंजे को अपनी और मोड़ो फिर आगे के और मोड़ो एक दो तीन चार पाथ छे साथ आठ नो दस डाउन लम्मी गेरी शांस बर लेंगे ठीक है और फिर करो एक दो तीन चार पाथ छे साथ आठ नो दस ये भी पांस बार से लेके दस बार करनी है आप तो चाहिए भी इस बार भी कर लोगे आपको अदध पुड़ी हो ला ऐसे जवान चाहिए हमें आप एक पैर मोड़ो नीचे हाथ लगाओ अब उपर गुटना करो पैर कर उपर एक दो तीन चार पाथ छे साथ आठ नो दस ग्यारा बारा तेरा चोदा पंदरा सोला सतरा अठारा उननेश बीश यह बीश बार करना है ठीक है अब कमर के लिए कर लिए पैर मोड़ो एक पैर मोड़ो एक पैर मोड़ो एक पैर मोड़ो लगाए इसको पवन मुक्त आसने नीचे हाथ लगाना है इसको तीर सेकंड रोग लेते हो ठीक अच्छी बाद इससे पेट के रोग भी दूर होते है यह जो पवन मुक्त आसने हैं पवन मुक्त नाम क्या है पवन मुक्त हो जाती है यह जो पेट में जो गैस बनती है वो मुक्त हो जाती है दूसरे पैर से करो इस सभी को करना ची है सभी को जो सबस्ट है उनकों की करनाची अर देखो और फाइद हे कमरदर्द के लिए गुटना दर्द के लिए पेठ के लिए ठीक है इसको कितनी अबर करऊने पांच बार दस बार जितना चाहे कर लेना ठीक है अब इडूपटा से अपने जो पट्टे वाली जो अक्साइज हो अपने डूपटा यहां लगाया और खी चलो दो तरकिस हो गई है एक तो लेटे लेटे ऐसे भी कर सकते है ठीक है और दस के नो एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो दस रिलेक्स इसको पांच बार से दस बार करना है दूसरे स्टेप में क्या करेंगे पैर को उठा लेंगे शबास एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो दस ये कितनी बार करोगे ये दस बार बीश बार कर लेंगे ठीक है अब एक पर उठाईए नहीं शिदा रखिए एक पर शिदा उठा के रखिए इतना ये घुट्णों में विलाब कर लिए है और कमरें में विलाब कर लिए पंज आगे के और तान लेजिए एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो दस टाउन फिर इसे करेंगे हाँ इसे दो स्टेप में करना है पहला स्टेप में क्या करना है पंजे को आगे करना है फिर दूसरे स्टेप में पंजे को पीछे करना है ठीक है इस फरकार से आप कर और यह अगे फिर पैर को मोड़ो तो गुटनों की निचाहत लगाओ और पैर को सिद्धा कर लो कर लिया अब पंजे को एक और पिछे के और मोड़ो एक फिर उपर के और दो तीन चार पाच छे साथ आठ नो तस डाउन फिर उठाके फिर वैसे करना है ठीक है अब दोनों पै पारसन करेंगे हाथ खोल लो पैर इधर और गर्दन उदर किते देरो होल्ड दस सेकिंड दस उनिट है ठीक है वीच में ले आओ शुरुवाद में पास सेकिंड का होल्ड रखेंगे ठीक है अब दूसरी तरफ करो सबस ये भी आप पास बार या दस बार कर सकते जितना करोगे इसका फाइदा क्या है जो चर्बी है न कमर की वो भी कम होगी अच्छा है और पेट की चर्वी कम करने के लिए आप जितना करोगे उतना अच्छा है दूसरा बाग फिर पैरों में फासला कर लेंगे चेंज ठीक है ये भी आप दस दस बार कर लेना ना और जितनी बार हो उतना अगर पेट में चर्वी जादा है बजन कम करना है तो मरगटासन को चाहे पचास बार कर लो ठीक है ऐसे पवन मुक्तासन को भी आप चाहे सो बार कर लो पेट की चर्वी कम करने के लिए अब पेट के बल लेटो अब बुजंगासन करो ये कि वरते ही उपर और सास खाली करते हैं नीचे कहीं पेन नहीं है ना ठीक है कितनी बार करते हो यह जित मैं तो दस बार कर लो बहुत है सब्सक्राइब करना चाहिए बुझा आसन तो तक हमारी कमर बिल्गुल फिट रही यह सर्वाइकल के लिए बच्छा जिसके सर्वाइकल है तो पिछे ऐसे करें तो उसके लिए फाइद मत रहेगा जिनको सर्वाइक लगते हो तो अगला सब्सक्राइब करो है कि पेन कहीं नहीं ठीक है 39 साल की उम्मन में ऐसे शरीर को फिट रखना विबारी आजाए कोई बात नहीं उसको दूर बगाना अवारा काम है ठीक है आसन करके वयायम करके प्रणयाम करके ठीक है आगला करो ये सलावासन सब्सक्राइब कितनी बार करते हो ये द्थ दस बार करतेओं ना पैरसी ठीक है और भी कुस असन करते हो इसके आलवा gate कि जो जो वीडियो मैंने बहुत सारी वीडियो में बना रखें इसके अलावा जो वीडियो आपके सामने आजायराप इच्छा elephant अब ये करके देखूँगा तो कर ली दिए बैठके दिखाओ करके दिखाओ क्या क्या करते हो अब मोटा पर ली अच्छी बात है यहाथ भी अपने समस्त रही वीज़बा रहा इसे शबास अब मेरे वीडियो देख की करने लगे हो अब भी जोस आगए वह अच्छी बात है और करो मोटा पावाले और करो यह बात यह बात सही है कोई करें तो ना कोई करें तो बैठे बैठे करें तो लो देख लो नहीं उनको बता रहा हूं मैं जो आपको देख रहें उनको बता रहा हूं उनको बोल के जाना किरो जाना किया करो ओर बहुत कोई बात ने ठीक है और पैर खोल के ऐसा कर लो चाहे ऐससे रसी किचना रशी कुवे पर किचे रसी कुवे पर न सब्सक्राई बारा कि भुजरु को गली अच्छा बया है बता रहत क्या मैंने बैटे-बैटे करलो अपने हाथ पर हिला लो जुड़ गए तो फिर यह मैं सोच ना बेटे शेवा नहीं करते बहु बेटे शेवा नहीं करते अपनी शेवा खुद करो अपना सहा देखो चक्की कमर में दर तो नहीं है ठीक है शरीर को चलाएमान रखोगे तो ठीक रहेगा सेवा की जुरूत नहीं पड़ेगी और दूद मिलो ना वाले यह बात प्रणायम भी आते हैं आपको प्रणायम का पाल बाती है अनुलो मिलो ठीक है तो अब यह वह भी करते रहना और यह वाले और कर लो अच्छा है कि 20 लुँफ बार गयाँकवाइज 20 लुँफ मार य्ट लुप यह कर सकते आप बिलकुल लुफ और यह 2010 कौनby 7 और खुल लो यह वाला यह वाला देख्या हाँ ठीक है बहुत बढ़ी है बहुत बढ़ी है इस आपको एक गंटेश्य जादा लगता हुगा है 1.5 गंटा पांट वजे से ना साथ पांट शे लेक्समी साथ और तक पांच से साथ योग करती है माताजी सुबह सुबह ठीक है यह वीडियो आपको दिखाने के लिए था मैंने तो माताजी का योग देख लिया था पड़ जो गरपेठे योग नहीं करते ना कि योग से क्या होता है प्रणी के लिए है कि जैसे पेशन के साथ बहुत नमता से बात करते हैं और अच्छा सुझा देते हैं एक्साइडीस बढ़े तरीके से करोते हैं और इनको बोलो योग किया गरो और आप सब से अम्रों देखिया अब इस उबहुत कर जल्दी जल्दी से जल्दी उठकर रो पाने साथ ही हैं वो वीडियो को शेयर कर देजिए ताकि सभी के पास पहुंच जाए और वीडियो देखे के रोजाना योग करें फिर मिलेंगे जैन जैवारत धन्यवारत